् वेलकम बएक टू फेमिस दिशिस। दिसिस कावया, तो आज रुआने वाले थैंग, बनाना बॉण्डरा साज्य और अक hugs भ Отल?" हमें वेस्ट करना पड़ जाता है उसी केलो का इस्तमाल करते हुए आज हम एक इवनिंग स्नैक बनाएंगे बहुत ही जटपट से बन जाता है घर की इंक्रीडियन से बन जाएगा तो आएए चेक करते है जटपट सी रेसिपी अगर अपने अब यह तक हमें सब्सक्राइब न फिर यहां पर हम लेंगे एक कप मैदा छे बड़े चमच में ने आपर चीनी ली है आपके स्वाद अनुसार उसे कम जादा कर सकते हैं दो बड़े चमच में नारियल जिसे खीस लिया है ग्रेटेड नारियल फिर हम इसमें लेंगे आदा चमच लाइची का पाउडर एक तो और भी चीनी डाल सकते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से इसे बार एक पीस लेंगे चीनी का अच्छा सा पाउडर बन चुका है अब जो खेले हैं उन्हें हम छोटे चोटे तुकडों में इस तरह से काट लेंगे जाता टेस्ट आएगे अब यह जो पीसीुए चीनी होगा पीसिभी केड़स में घड़्या सब्सक्राइची पाउड केके केले नब छोटे फी केहने मुल दॉब्सक्राइच जाल देंगे अब हम इसमें डालेंगे मैदा लिपेश। अच्छा से एक best 맞는 विषक अगर आपके पास हो तो आप एक विषकर का इस्तमाल करें और इसे अच्छा से मिला लें ताकि ऊसने कि फाल ना हो अब यह अच्छा से मिल चुका है शारे जो लंस निकल चुके हैं अब हम डालेंगे नारियन, फिर थोड़ी सी लाइची पावडर और इसे अच्छी से मिला लेंगे आप देख सकते हैं हमने इसमें बिल्कुल पानी का इस्तमाल नहीं किया है इसमें हम डालेंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा और थोड़ असा नमक बहुत जादा नमक नहीं डालना है बस एक चुटकी डालना है जब भी आप कोई मीठा चीज बनाते हैं उसमें थोड़ा सा नमक डालें तो जो है उसका टेस्ट एन्हांस होगा एक बैलेंस टेस्स मिलेगा अब हम सारी चीजों को अच्छे से हमने मिला लिया है अब मैंने तेल गरम करने रख दिया है कडाई में तेल गरम होते ही हम इस तरह से हातों से ही इसे एक छोटे छोटे पोशन्स जो है वो तेल में डाल देंगे इसे लो मीडियम फ्लेम में रखते हुए ही हमें फ्राइ करना है कुछ देर बाद हम इसे पलट देंगे ताकि सारी तरफ से अच्छे से पग जाए अच्छे गोल्डन ब्राउन कलर में आ जाए जिसमें कहता है लो मीडियम फ्लेम में हमें इसे फ्राइ करना है नहीं तो जट से जल जाएगा इसे फ्राइकरने लगबग 3-4 मिनिट लगेंगे दीमे आच में उसे बीच-बीच में आपको इस तरह से टर्न करना है ताकि सारे तरफ से वह अच्छे से पग जाए आप अब देख से बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है तो सारे तरफ से अच्छे से पक चुका है अब यह बिल्कुल तयार लग रहे हैं हम इसे निकाल सकते हैं लेकिन जब आप निकाले एक टिशू पेपर में निकालिएगा ताकि जो एक्स्ट्रा ओयल है जो आक्सिस ओयल है व अब तो बाहर से काफी क्रिस्पी और अंदर से काफी सॉफ्ट तो हमारे जो गुलगुले है या बनाना बॉंडा बिल्कुल तयार है अब देख सेते हैं कितने सॉफ्ट है अंदर से यह बिल्कुल सॉफ्ट है अच्छे से पक चुके हैं बहुत ही अच्छा टेस्टी स्नाक आपके घर में जब कभी जादा बनाना पक जाता है कोई पसंद नहीं करता जादा बनाना उस वक्त आप इस तरह का एक डिश पिना सकते हैं और इवनिंग टाइम में एंजॉय कर सकते हैं इवनिंग के लिए बहुत ही तेस्टी रेसिपी है ज़रूर ट्राइ करें आपके वैल